स्वागत है आपको एक बार फिर से मेरे YouTube channel पर। तो आज क्लास 11 के रसायन विज्ञान अभ्यास दो में आज न्यूमेरिकल प्रश्नों के बारे में अध्ययन करेंगे। तो पहला क्वेश्चन है कि एक तत्व का परमाणु क्रमांक 20 तथा द्रव्यमान संख्या 40 है, तो उसमें नाभिक में न्यूट्रॉनों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो न्यूट्रॉनों की संख्या की गणना करना है इस प्रश्न में। तो परमाणु क्रमांक कितना दिया गया है और द्रव्यमान संख्या कितना दिया गया है, इसे पहले नोट कर लेंगे और उसके बाद से न्यूट्रॉन की संख्या का सूत्र को याद रखेंगे कि न्यूट्रॉन की संख्या का सूत्र क्या होता है। आपके पिछले वीडियो में बताया जा चुका है सूत्र को। तो अब यहाँ लिखेंगे हल, और हल लिखने के बाद से लिखेंगे परमाणु क्रमांक कितना है। तो परमाणु जो क्रमांक दिया गया है क्वेश्चन में, परमाणु क्रमांक कितना है तो 20 है। तो परमाणु क्रमांक बराबर लिख लेंगे 20। और द्रव्यमान संख्या कितना है तो द्रव्यमान संख्या जो है 40 है। द्रव्यमान संख्या यहाँ नोट करेंगे और लिखेंगे द्रव्यमान संख्या बराबर क्या है, 40 है। किसकी संख्या पूछा जा रहा है तो न्यूट्रॉनों की संख्या की गणना करना है। तो यहाँ लिखेंगे न्यूट्रॉनों की संख्या, न्यूट्रॉनों की संख्या बराबर कर लेंगे और यहाँ बराबर करके प्रश्नवाचक चिन्ह लगा देंगे। मतलब इसमें न्यूट्रॉनों की संख्या की गणना करना है। अब न्यूट्रॉनों की संख्या का सूत्र क्या होता है तो यहाँ नोट कर लेंगे। न्यूट्रॉनों की संख्या का सूत्र होता है, न्यूट्रॉनों की संख्या बराबर होता है द्रव्यमान संख्या, द्रव्यमान संख्या माइनस द्रव्यमान संख्या माइनस क्या होता है, माइनस परमाणु क्रमांक, परमाणु क्रमांक हो जाएगा। तो द्रव्यमान संख्या का दो नाम है, याद रखिएगा, परमाणु भार भी कहते हैं, और परमाणु क्रमांक का दो नाम है, परमाणु क्रमांक कहते हैं, प्रोटॉनों की संख्या भी कहते हैं। तो अब यहाँ द्रव्यमान संख्या कितना दिया गया है, तो द्रव्यमान संख्या कितना है, 40 है। तो यहाँ लिखेंगे 40 माइनस हो जाएगा। परमाणु क्रमांक कितना है, तो परमाणु क्रमांक 20 है। तो 40 में से जब 20 को घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, 20 आ जाएगा। यही क्या आ गया, न्यूट्रॉन की संख्या आ गया। कितना आसान है, तो आप सभी विद्यार्थी समझ लिए होंगे। इसमें आपको याद रखना है फार्मूला, फार्मूला याद है तो आप संख्या निकाल लेंगे। तो अब समझेंगे दूसरा प्रश्न।
तो अब दूसरा प्रश्न है पैंतीस बी आर अस्सी में प्रोटॉनों, न्यूट्रॉनों, द्रव्यमान संख्या, इलेक्ट्रॉनों की संख्या की गणना कीजिए। तो इसमें प्रोटॉन भी गणना करना है, न्यूट्रॉन भी, द्रव्यमान और इलेक्ट्रॉनों की संख्या की गणना करना है। तो यहाँ सबसे पहले लिख लेंगे हल, और हल लिखने के बाद से ध्यान देंगे यह जो 35 को क्या कहते हैं और 80 को क्या कहेंगे। तो यह 35 को याद रखिएगा, इसका नाम है प्रोटॉनों की संख्या। तो इसका तीन नाम होता है, प्रोटॉनों की संख्या, परमाणु क्रमांक और इलेक्ट्रॉनों की संख्या। तो इसका तीन नाम आप लोग याद रखिएगा। और ऊपर वाला जो देख रहे हैं इसका दो नाम होता है, द्रव्यमान संख्या या परमाणु भार होता है। तो यहाँ पे क्या है, प्रोटॉन की संख्या कितना है, तो प्रोटॉनों की संख्या कितना दिया है, तो प्रोटॉनों की संख्या इसमें क्वेश्चन में दिया गया है कि प्रोटॉन संख्या बराबर नोट कर लेंगे कितना है, तो 35 है। तो प्रोटॉन की संख्या 35 हो गया। तो समझिए एक मान जो है निकल चुका, प्रोटॉन की संख्या में मालूम हो गया 35। अब यहाँ पे जो है न्यूट्रॉन की संख्या भी नहीं गणना करेंगे, अभी द्रव्यमान संख्या पहले नोट कर लेंगे। तो द्रव्यमान संख्या इसमें कितना है, तो द्रव्यमान संख्या इसमें कितना दिया गया है, तो द्रव्यमान संख्या 80 दिया गया है। कितना है, 80 है। तो ये द्रव्यमान संख्या 80 हो गया। उसके बाद से इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितना है, तो इलेक्ट्रॉन की संख्या और प्रोटॉन की संख्या आपस में क्या होता है, बराबर होता है। तो यहाँ सूत्र लिख सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन की जो संख्या है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या, इलेक्ट्रॉनों की संख्या किसके बराबर होता है, तो इलेक्ट्रॉनों की जो संख्या होता है वह प्रोटॉन की संख्या के क्या होता है, बराबर होता है। तो यहाँ लिख देंगे प्रोटॉनों की संख्या के क्या है, बराबर है। तो जितना इलेक्ट्रॉन होता है उतना ही प्रोटॉन होता है। तो यहाँ प्रोटॉन की संख्या कितना है, तो प्रोटॉन की संख्या जो है 35 है। तो यहाँ पे जो मान निकल गया, इलेक्ट्रॉन की जो संख्या निकला है कितना आ गया, तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या इसमें 35 होगा। तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या बराबर कर लेंगे 35। तो यह लाइन भी आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा कि इसमें इलेक्ट्रॉन कितने हैं, तो इसमें इलेक्ट्रॉन जो है 35 हैं। प्रोटॉन कितने हैं, तो 35 हैं। द्रव्यमान संख्या कितना है, तो 80 है। तो इसमें कितने मान गणना हो गया, प्रोटॉन क्लियर हो गया, न्यूट्रॉन के बीच नहीं निकला है, द्रव्यमान संख्या मालूम हो गया और इलेक्ट्रॉन भी हमें मालूम हो गया। अब किसका मान निकालेंगे, न्यूट्रॉनों की संख्या। अब यहाँ न्यूट्रॉन की सूत्र लिखेंगे कि न्यूट्रॉनों की संख्या का सूत्र क्या होता है। तो यहाँ लिखेंगे न्यूट्रॉनों की संख्या, न्यूट्रॉनों की संख्या बराबर सूत्र क्या होता है, तो न्यूट्रॉनों की संख्या बराबर सूत्र होता है द्रव्यमान संख्या, द्रव्यमान संख्या में से किसको घटा देते हैं, परमाणु क्रमांक को घटा दीजिए या प्रोटॉनों की संख्या को घटा देंगे तो प्रोटॉनों की संख्या, तो प्रोटॉनों की संख्या को इसमें से क्या करेंगे, घटा देंगे। तो द्रव्यमान संख्या में से जब प्रोटॉन की संख्या घट जाएगा तो न्यूट्रॉन की संख्या निकल जाएगा। तो द्रव्यमान संख्या कितना है, तो द्रव्यमान संख्या जो है 80 है, और 80 में से किसको घटा देंगे, 35 को क्या करेंगे, घटा देंगे। तो 80 में से जब 35 घट जाएगा तो कितना आ जाएगा, 45 जो है किसकी संख्या है, न्यूट्रॉन की संख्या है। तो प्रश्न नंबर दो आप सभी विद्यार्थी अच्छे से समझ लिए होंगे। तो अब सीखेंगे प्रश्न नंबर तीन। तो तीसरा क्वेश्चन है, एक तत्व का परमाणु क्रमांक 25 तथा न्यूट्रॉन की संख्या 20 है तो द्रव्यमान संख्या तथा इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो इस प्रश्न में दो प्रश्न दिया गया, पूछा जा रहा है। तो इसमें क्वेश्चन में क्या दिया गया पहले इसको नोट कर लेंगे। तो यहाँ लिखेंगे हल, और हल लिखने के बाद से अब यहाँ परमाणु क्रमांक कितना है पहले नोट कर लेंगे। तो परमाणु क्रमांक जो इसमें दिया गया है कितना है, तो परमाणु क्रमांक बराबर जो है 25 है। और न्यूट्रॉन की संख्या इसमें कितना दिया गया है, तो इसमें न्यूट्रॉनों की जो संख्या दिया गया है वह 20 है। न्यूट्रॉनों की संख्या बराबर हो जाएगा 20, 20 के बराबर है। और इसमें किसकी संख्या गणना करना है, तो द्रव्यमान संख्या इसमें पूछा जा रहा है कि द्रव्यमान संख्या कितना होगा। तो यहाँ लिख लेंगे द्रव्यमान संख्या बराबर कर लेंगे प्रश्नवाचक। और यहाँ इलेक्ट्रॉनों की संख्या, इलेक्ट्रॉनों की संख्या, इसमें दो प्रश्न पूछा जा रहा है, तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या बराबर क्या कर लेंगे, प्रश्नवाचक। तो यहाँ दो प्रश्न इसमें पूछा जा रहा है। तो अब यहाँ सूत्र लिखेंगे, द्रव्यमान संख्या का सूत्र क्या होता है, तो अब यहाँ लिख लेंगे द्रव्यमान संख्या का सूत्र होता है, द्रव्यमान संख्या बराबर सूत्र होता है कि परमाणु क्रमांक, परमाणु क्रमांक का नाम तो बताया गया है, दूसरा नाम क्या है, प्रोटॉन की संख्या भी कहा जाता है। तो परमाणु क्रमांक प्लस न्यूट्रॉनों की संख्या, यह सूत्र है। दोनों का जो योग हो जाता है वह किसका बराबर होता है, द्रव्यमान संख्या होता है। तो न्यूट्रॉन की संख्या यहाँ नोट कर लेंगे। अब यहाँ जो मान दिया गया है, अब मान को इसमें पुट करके जोड़ लेंगे, आंसर हो जाएगा। तो परमाणु क्रमांक कितना है, तो परमाणु क्रमांक जो है 25 है, प्लस हो जाएगा। और न्यूट्रॉन की संख्या क्या है, 20 है, 20 25 जोड़ेंगे तो क्या आ गया, 45। यह 45 जो आया है किसका संख्या आ गया, तो द्रव्यमान संख्या का मान आ गया। तो समझ में आ गया होगा कि द्रव्यमान संख्या कैसे गणना किया गया। तो द्रव्यमान संख्या का सूत्र याद रखेंगे कि परमाणु क्रमांक प्लस न्यूट्रॉनों की संख्या होता है। और यहाँ परमाणु, अगर परमाणु क्रमांक के जगह पर प्रोटॉन की संख्या दिया रहता तो यहाँ पर प्रोटॉन की संख्या लिखते सूत्र में, तो 45 आ गया। अब इसमें किसकी गणना करना है, तो इलेक्ट्रॉन की संख्या गणना है करना है। तो इलेक्ट्रॉन की संख्या कितने के बराबर होता है, तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो होता है इलेक्ट्रॉनों की संख्या, इलेक्ट्रॉनों की संख्या किसके बराबर होता है? तो इलेक्ट्रॉनों की जो संख्या है यह बराबर होता है परमाणु क्रमांक के। परमाणु क्रमांक जितना होता है उतना ही जो है इलेक्ट्रॉन की संख्या होता है। तो परमाणु क्रमांक कितना है? तो 25 है। तो 25 जो है किसका माना गया? इलेक्ट्रॉनों की संख्या आ गया। तो आप सभी विद्यार्थी समझ लिए होंगे कैसे इसको सॉल्व किया जा रहा है। बहुत आसान क्वेश्चन है, बस आप थोड़ा सा आप ध्यान देंगे सूत्र पे, सूत्र याद है तो समझिए सवाल आप लगा लेंगे। तो अब सीखेंगे प्रश्न नंबर चार। तो प्रश्न नंबर चार है, एक तत्व का इलेक्ट्रॉनों की संख्या 21 तथा द्रव्यमान संख्या 45 हो तो न्यूट्रॉनों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो इसमें जो है इलेक्ट्रॉन की संख्या 21 दे दिया गया है और द्रव्यमान संख्या 45 दिया गया है और न्यूट्रॉन की संख्या की गणना करना है। तो यहाँ सबसे पहले लिखेंगे हल, और हल लिखने के बाद से अब यहाँ नोट कर लेंगे इलेक्ट्रॉनों की संख्या। तो इलेक्ट्रॉनों की जो संख्या है कितना है, तो इलेक्ट्रॉनों की जो इसमें संख्या दिया गया है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या 21 है। तो यहाँ नोट कर लेंगे 21 हो गया। और द्रव्यमान संख्या कितना है, तो द्रव्यमान संख्या जो है 45 है। तो यहाँ द्रव्यमान संख्या इजकल टू लिखेंगे 45। तो यह दो मान जो है इस क्वेश्चन में दिया गया है। और यहाँ पे जो है न्यूट्रॉनों की संख्या की गणना करना है। तो यहाँ लिख लेंगे न्यूट्रॉनों की संख्या। तो न्यूट्रॉनों की संख्या बराबर क्या कर लेंगे, प्रश्नवाचक चिन्ह कर लेंगे। तो इसमें न्यूट्रॉनों की संख्या पूछा जा रहा है। तो अब यहाँ न्यूट्रॉनों की संख्या का सूत्र क्या होता है, परमाणु न्यूट्रॉनों की संख्या का सूत्र याद रखेंगे, द्रव्यमान संख्या माइनस परमाणु क्रमांक होता है। तो इसमें परमाणु क्रमांक नहीं दिया गया है, तो जो इलेक्ट्रॉन की जो संख्या होता है उसी को परमाणु क्रमांक भी कहा जाता है। तो यहाँ लिख सकते हैं कि जो परमाणु क्रमांक होगा कितने के बराबर होगा, तो परमाणु क्रमांक कितने के बराबर होता है, तो परमाणु क्रमांक जो है इलेक्ट्रॉनों की संख्या के बराबर होता है। तो यहाँ पहले जो परमाणु क्रमांक की गणना कर लेंगे तो यहाँ लिख लेंगे इलेक्ट्रॉनों की संख्या के बराबर होता है। तो इसमें इलेक्ट्रॉन कितना है, तो इलेक्ट्रॉन जो है 21 है। तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या जब 21 है तो परमाणु क्रमांक भी कितना गया, 21 हो गया। अब यहाँ पे जो है न्यूट्रॉनों की संख्या का सूत्र लिखेंगे। तो न्यूट्रॉनों की संख्या का फार्मूला होता है न्यूट्रॉनों की संख्या, न्यूट्रॉनों की संख्या बराबर होता है द्रव्यमान संख्या, द्रव्यमान संख्या माइनस द्रव्यमान संख्या माइनस क्या होगा, इलेक् यहाँ पर अब लिखेंगे परमाणु क्रमांक, तो परमाणु क्रमांक लिख सकते हैं। अगर आप यह मान नहीं निकालना चाहते हैं कि परमाणु क्रमांक न निकाले तो यहाँ सूत्र में बस ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर लिख लीजिएगा इलेक्ट्रॉन की संख्या, तो मान भी आ जाएगा। तो द्रव्यमान संख्या का मान कितना था, तो 45 है, माइनस है, और परमाणु क्रमांक कितना है, 21 है। तो अब कितना हो जाएगा, तो यह हो जाएगा 24 हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 24। तो न्यूट्रॉन की संख्या का मान कितना आ गया, 24 हो गया। तो आप सभी विद्यार्थी समझ लिए होंगे प्रश्न नंबर चार। तो प्रश्न नंबर चार में बस यहाँ थोड़ा सा ध्यान देना है, इसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या दे दिया गया था, तो इलेक्ट्रॉन की संख्या और परमाणु क्रमांक आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो अब प्रश्न नंबर पाँच समझेंगे। तो प्रश्न नंबर पाँच है, एक तत्व में इलेक्ट्रॉनों की संख्या 20 तथा न्यूट्रॉनों की संख्या 25 है तो द्रव्यमान संख्या की गणना कीजिए। तो इस क्वेश्चन को आप सभी विद्यार्थी पहले नोट कर लीजिए, नोट करके इसको हल कीजिए और हल करने पे जो आंसर आएगा इसे आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि इसका आंसर क्या आएगा। तो आप सभी विद्यार्थी इसे हल करके ज़रूर कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट कीजिए इस आंसर को। तो आज का पढ़ाई जो है प्रश्न पाँच तक बताया गया, तो इस प्रश्न पाँच तक आप सभी विद्यार्थी आप अपने कॉपी में नोट कर लीजिए। यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। बहुत से विद्यार्थी कमेंट किए थे, सर मेरे पास से जो है आपका वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं आता है, मतलब आपका जो है जब भी वीडियो अपलोड करते हैं तो हमारे पास मैसेज नहीं आता है। तो आपसे विद्यार्थी जब घंटी को जब दाबेंगे, ओके करेंगे, तो उसमें तीन ऑप्शन आता है। तो आल वाले ऑप्शन, सबसे ऊपर आल वाले ऑप्शन को ओके कर लीजिएगा, जिससे कोई भी वीडियो को अपलोड किया जाएगा तो उसका मैसेज जो है आपके पास तुरंत पहुंच जाएगा। तो आज का जो पढ़ाई है इतना ही रहेगा। तो कल मिलते हैं अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।